नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel tech sureshchand में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे अभी हाल ही में हुए greater Noida Auto Expo 2023 में लॉन्च सात seater DLX Supreme electric three wheeler auto rickshaw के प्राइस, फीचर और specifications के बारे में। वीडियो को बिना स्किप किए प्लीज़ शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें ताकि कोई भी महत्वपूर्ण जानकारी आपसे मिस ना हो। और अगर हमारा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना प्लीज़ ना भूलें और आइकॉन बेल जरूर प्रेस करें। तो वीडियो शुरू करते हैं और सबसे पहले जान लेते हैं इसके ओवरऑल लुक के बारे में। इसका फ्रंट लुक दोस्तों बड़ा ही शानदार और स्टाइलिश यहाँ देखने को मिल जाता है। फ्रंट में ही 10 इंच के मजबूत tyre with single hydraulic coil spring suspension यहाँ देखने को मिल जाता है। ड्रम ब्रेक, एक लंबा चौड़ा मड गार्ड। वहीं अपर साइड देखें तो दोस्तों दो गोल एलईडी हेडलैम्प, साइड में दो इंडिकेटर, अपर साइड में एक रिफ्लेक्टर पट्टी, एक लंबी चौड़ी विंडशील्ड, एक लॉन्ग वाइपर और साइड में दो एडजस्टेबल ग्लास यहाँ देखने को मिल जाते हैं। ड्राइवर कैबिन की बात करें तो दोस्तों यहाँ पर एक कंफर्टेबल सीट, फ्रंट में ही एक हैंडल बार जहाँ स्पीड मोड और हॉर्न लाइट आदि के ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। फ्रंट में ही एक शानदार डैशबोर्ड, एक डिजिटल स्पीडोमीटर, म्यूजिक सिस्टम। वहीं नीचे साइड में अगर हम देखें तो दोस्तों यहाँ पर एक हैंड ब्रेक और फुट ड्रम ब्रेक यहाँ देखने को मिल जाता है। रूफ पर हार्ड क्लॉथ का प्रयोग किया गया है और पूरी बॉडी को आयरन डॉट से कवर किया गया है दोस्तों। डैशबोर्ड के लेफ्ट हैंड पर अगर आप देखें तो दोस्तों यहाँ पर वाइपर और बैकलाइट के ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। वहीं राइट हैंड पर आप लोगों को यहीं ग्लव बॉक्स दिया गया है जिसमें आप अपना जरूरी सामान रख सकते हैं। लेफ्ट साइड पर स्टार्ट की, वहीं अगर हम सीट के राइट साइड में देखें तो दोस्तों यहाँ पर एक एक्स्ट्रा गियर यहाँ देखने को मिल जाता है। सीट के नीचे ही एक एक्स्ट्रा व्हील रखने की जगह दी गई है। साथ ही साथ बात करें इसकी पैसेंजर सीट की तो दोस्तों यहाँ पर भी काफ़ी अच्छे खासे लेगरूम के साथ स्पेस दिया गया है, एक मजबूत प्लेटफॉर्म दिया गया है। साथ ही साथ यहाँ करीब दोनों तरफ तीन तीन लोग आराम से बैठ सकते हैं, यानी कि छः लोग यहाँ आराम से बैठ सकते हैं। और गाड़ियों के मुकाबले इसका डायमेंशन काफ़ी अच्छा खासा ही देखने को मिल जाता है दोस्तों। अब बात करें इसकी दोस्तों बैक साइड की तो यहाँ पर भी दो दो टेल लैम्प देखने को मिल जाती हैं। साथ ही साथ बैक साइड को भी पूरी तरह से हार्ड क्लॉथ से कवर किया गया। अगर हम यहाँ से क्लॉथ को हटाते हैं तो दोस्तों काफ़ी अच्छा खासा स्पेस यहाँ देखने को मिल जाता है, जहाँ आप अपना लगेज वगैरह आराम से रख सकते हैं। यहीं पे आपको बैटरी रखने की जगह भी देखने को मिल जाती है दोस्तों। ये तो थी इसकी ओवरऑल लुक की जानकारी। अब बात कर लेते हैं दोस्तों इसके कुछ खास और स्पेशल फीचर्स के बारे में। L five category Supreme D L X auto three wheeler की अगर हम टॉप स्पीड की बात करें तो दोस्तों इसमें 45 से 55 किलोमीटर पर आवर की टॉप स्पीड यहाँ देखने को मिल जाती है। इसकी टॉप रेंज 120 से 130 किलोमीटर की है। बैटरी की अगर हम बात करें तो दोस्तों इसमें लिथियम आयन बैटरी इक्यावन वोल्टेज की दस दशमलव सात किलोवाट आवर की दमदार बैटरी दी गई है। साथ ही साथ मोटर की बात करें तो दोस्तों इसमें चार किलोवाट आवर की मोटर, चार्जिंग टाइम छः से सात घंटे का, 700 किलोग्राम का लोड कैपेसिटी और साथ ही साथ सात से आठ पैसेंजर इस व्हीकल के अंदर आप अपने बिठा सकते हैं दोस्तों, जिससे आप एक अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हैं। अब बात करें इसकी प्राइस की तो दोस्तों इसका ऑन रोड प्राइस तीन लाख बीस हज़ार के आसपास आप लोगों को देखने को मिल सकता है। इसे लॉन्च होने में दोस्तों करीब करीब दो से तीन महीने भी लग सकते हैं और यह अभी हरियाणा, दिल्ली और पंजाब में ही अवेलेबल होगा। तो दोस्तों आप लोगों को हमारे द्वारा दी गई जानकारी कैसी लगी प्लीज़ हमें कमेंट्स करके जरूर बताना और हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना प्लीज़ मत भूलना। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही, अगली वीडियो तक के लिए इंतजार कीजिए। नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।